थंबनेल पर आप बिल्कुल सही देखा, यही आज हम डिस्कस करेंगे। ध्यान से सुनिएगा, एक भी वर्ड अगर मिस हो गया तो कुछ समझ नहीं आएगा। तो फिर चलिए, तो पहले एक डेट पकड़ लेते हैं। सोच लीजिए आपका शादी हुआ है 12 मार्च 2020 को, ठीक है। आपका वाइफ का पीरियड का डेट जो था वो 28 मार्च था, जो कि मिस हो जाता है। तो आप डॉक्टर के पास चेकअप के लिए जाते हो 31 मार्च को। डॉक्टर साहब चेकअप करके बताता है कि आपका वाइफ 4 वीक 3 दिन का Pregnant, ठीक है। तो अब आपके मन में एक सवाल आता है, एक कंफ्यूजन आता है कि आपका शादी से डॉक्टर के पास आने तक 3 वीक हुआ है, मतलब आपका शादी के 3 वीक हुआ है, तो आपके बीबी 4 वीक 3 दिन का Pregnant कैसे हो गया, ठीक है। ये सवाल आपके मन में आएगा, ये कंफ्यूजन आपके सर में आएगा। ये समझने के लिए पहले आपको कुछ मेडिकल और बायोलॉजिकल टर्म समझना होगा। क्या है ये? पहले ये समझे मेंस्ट्रुअल साइकिल, इसका जो एवरेज डे होता है वो 28 डेज होता है, ठीक है। अब आइए ओव्यूलेशन पर। इस मेंस्ट्रुअल साइकिल में ओव्यूलेशन जो होता है, मतलब ओवम जब निकल कर आता है वो डे 14 के आसपास होता है, डे 14 में ही होता है, अब मान लीजिए। अब आते हैं सेकंड जो पॉइंट, वो है फर्टिलाइजेशन। What is fertilisation? जब कोई एक पुरुष का स्पर्म एक लड़की की ओवम से मिल जाता है, जुड़ जाता है, तब उसे फर्टिलाइजेशन कहते हैं। अब आते हैं इम्प्लांटेशन पर। क्या है ये इम्प्लांटेशन? जब ये फर्टिलाइज एम्ब्रायो यूटेरस में के अंदर वाल में आकर जुड़ जाता है, तब उसे कहते हैं इम्प्लांटेशन। ये इम्प्लांटेशन होने में 7 से 10 दिन लग जाता है, ठीक है। अगर आप ये तीनों बातें समझ गए हो तो आप आते हैं मुद्दे पे। क्या है?
आपका बीबी का जो लास्ट पीरियड डेट मिस्ड हुआ था वो था 28 मार्च को, क्योंकि तब आपका बीबी Pregnant थी, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि आपका 28 मार्च को अगर मिस होता है तो उसका पहले जो नॉर्मल फास्ट जो पीरियड डेट था वो था फर्स्ट मार्च को, क्योंकि जैसे कि मैं बताया 28 डेज का साइकिल होता है, तो 28 मार्च को अगर मिस होगा तो उसका पहले जो नॉर्मल पीरियड डेट है वो फर्स्ट मार्च को होगा। तो फर्स्ट मार्च को अगर पीरियड डेट था तो ओव्यूलेशन डे होगा 14 मार्च को, क्योंकि डे 14 में ये होता है। तो आपका शादी हुआ 12 मार्च को, तो जाहिर सी बात है आप शारीरिक संपर्क बनाया होगा, इसलिए आपका बीबी Pregnant है। तो इम्प्लांटेशन में तो 4-5 दिन लग जाता है। तो ये पूरा जो Pregnant का कैलकुलेशन होता है वो किसके बेसिस पर आधार है? वो आधार है एक फॉर्मूला पर। क्या है यो? वो है naegele's formula. इस फॉर्मूले में क्या कैलकुलेट कर सकते हो? डिलीवरी डेट क्या होगा, ये एक एस्टिमेट कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। किसके बेसिस पर ये आधारित है? जो लास्ट menstrual period है, डेट है, उससे बेसिस से ये कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है। ये जो फॉर्मूला है इससे आप पता लगा सकते हो, कोई भी डेट लगा दीजिए तो आपका उस हिसाब से कैलकुलेशन करके आप पता लगा लेंगे कि आपका डिलीवरी डेट क्या होगा, एस्टिमेटेड डेट आपको मालूम पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, जो लास्ट पीरियड डेट है इससे कैलकुलेशन शुरू होता है। तो बेशक, बेशक आपका जो है 12 मार्च को शादी हुआ था, 31 मार्च को आप डॉक्टर के पास गया था, आपका शादी के 3 वीक ही हुआ है, मगर मेडिकल के हिसाब से जो कैलकुलेशन शुरू होता है वो Pregnant होने से पहले जो लास्ट पीरियड डेट था उसके हिसाब से होता है, जो कि फर्स्ट मार्च को था। इसलिए इसी वजह से आपका शादी 3 वीक होगा, मगर आपका वाइफ फोर वीक तीन दिन का Pregnant ही होगा। डॉक्टर साहब ने यही बताएगा कि तो आप ज़रूर समझ गए होंगे क्या है क्या नहीं है। इसके बाद आपके मन में इस तरह का कोई भी कंफ्यूजन क्रिएट नहीं होना चाहिए और दूसरों के मन में भी इस तरह का कोई कंफ्यूजन क्रिएट होता है तो आप उसे जाकर समझाइए और बताइए क्या है और क्या नहीं है। अगर इस वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मुझे फॉलो कीजिए सोशल मीडिया पर। Thank you.